कि नमस्कार अपनी पोनेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ वंदना बिहार की राजनीती में इन दिनों उठापटक जारी है बतादे कि 12 फरवरी यानि कल सक्ति परिक्षन है नई सरकार को विश्वास मत हांसिल करना है ऐसे में जितने भी दल हैं वह अपने विधायकों को घेराबंदी करने में लगे हुए हैं इस वक्त हमें बिहार के आवास के बाहर एक पोलो रोड जहां आपको तश्वीर के माध्यम से दिखाएंगे कि यहां जो है भोज का योजन किया गया है बतादें कि बीजेपी के कई विधायक जो है नाराज चल रहे हैं ऐसी खबरे लेकर के भीहार की राओ में इन दिनों भूचाल आया हुआ है यहां सभी विधायक को जो हैं कि नजर है कि वह इस कारकम में नहीं सामिर हुए थे हलाकि दूसरे दिन तमाम विधायक पहुश गये थे 12 फरवरी को बिहार में सक्टी परिक्षन है नई सरकार को विश्वासमत हासिल करना है और इसके पहले सभी दलों की तरफ से विधायकों की घेराबंदी जारी है भाजपा के सभी बढ़ायकों का दो दिवसे प्रसीश्वा करकम के तहरे बहुत गया में रखा गया था समापती के बाद सभी बिधायकों को इकठे करके पतना लाने की तयारी है और वहीं नितिस सरकार को समोर को सक्ति परिक्षन मिली जानकारी के मुताबिक बता दें कि तीन बसों में भरक जो है सभी भाष्वा विधायत जो है बोध गया से पटना थोड़ी ही दिन में पहुंचने वाले हैं और सभी सीध्य जो है डिप्तिसियम यानि बिजय सिन्हा के आवास पर पहुंचेंगे और यहीं नहीं बता दें कि रात में जो है भोजन की विवस्था है और यहीं नहीं स सब्सक्राइब से मुलाकात कर ली है वहीं रस्मी वर्मा और विन्य बिहारी भी साथ हो गए है और नहीं सरकार के फ्रोटेस्टों से पहले राज्य में सियासी हर्चलतेज है सभी पार्टियां अपने विधायकों पर नजर बनाई हुई है एक और जहां कॉंग्रेस अपने गर में नजर Milliarden थे चनेता ख़ब्रेया सामनी आ रही थी अबमें को मiltरी शावन कुमार के घाट य हई भोचने विधायक खामि नहीं है जिननले है सालनी मिश्रा थी वह उनकी अनुपस्तिती देख्य गई और कई सवाल भी उठाने १ between जल्कार्वीं चाहिए हैं कि वह में थी उनकी कारण कल की मीटिंग में वह सामिल नहीं हुई थी बता दें कि विधान सभा अध्यक्षे अवध विहारी चौधरी के इनकार से विहार में राजनेती हल्चल बढ़ गई है स्पिकर अवध विहारी चौधरी के वोटिंग कराने की इजाजत नहीं होगी वहीं क्योंकि उनके खिलाब भी एंडिये विस्वास प्रस्ताव का नोटिस दिया गया है पर इस पर जो है राश्टिये जनतादल के राजसभा सांसा जो है मनोज हार ने कहा कि एस्पिकर को हटाने के लिए जो विश्वास प्रस्ताव लाया गया है सुप्रीम कोट के नेने के अनुसार जो है कम से कम 122 सदस्यों का उस समर्थन होना चाहिए तब ही उन्हें पद से हटाया जा सकता है और यहीं नहीं उन्होंने कहा कि मैं बिहार सरकार के सलाहकारों से निवेदन करता हूं कि इस तरह के सुप्रीम कोट के नेने के अलोक में ही कोई फैजला ले यानि राजसभा सांसद मनोज हां ने भाजपा पर करारा हमला करते हैं कि वैसे लोग नहीं हैं जिन्होंने कारिसाला के नाम पर विधायकों को लेकर बाहर चले गए और यहीं नहीं उन्होंने कहा कि मह सिक्षन का कारकरम के तहां जो है वह रखा गया था इससे पहले हम आपको विजय सिन्हा के आवाज की तस्वीर दिखा दे जहां देखिए कि यहां त्यारी चल लिए गेट बंध है अंदर जाने की परमीशन नहीं है थोड़ी ही दिर में सभी विधायक जो है बोध गया से जो है सिधा बिहार के डिप्टेशियम विजय सिन्हा के आवास पर पहुंशेंगे और सभी लोग यहां भोज में सम्मिलित होंगे बिहार की राजनीती पर चर्चा होगी कहा जा रहा है कि विजय पी के कई विधायक जो है वह गयर हाजिर हैं ऐसे में सभी की मौजूदगी होना यहां अनिवार बताया जा रहा है सुत्रों से मिली जनकारी के मुताविक बता दे कि बिहार में कल बड़ा खेला होने वाला है तो यह तस्वीर है बिहार के डिप्टिस्यम पीजय सिन्हा की अवास का जहां आप तस्विरों के माध्यम से देख सकते हैं कि कुर्सियां लगी भी है और थोड़ी ही देर में नेता जो है वह पहुचने वाले हैं यानि पलपल की खबर जो है नियूज फॉर ने आप सभी को बता रहा है और उन तमाम चीजों से आउगत करा रहा है कि बिहार की र सारीती में क्या हो रहा है कौन सा बड़ा खेला होने वाला है कौन पार्टी के जो विधायक है वह तूट रहे हैं तो बने रहे हैं नियूज फॉनेशन के साथ धन्यवाद